इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो वीडियो है हमारा वो है इन डूल के ऊपर कि बहुत भाई को कंफ्यूज हो जाती है कि सर ये सिक्स पिन का डूल है, इसकी वायरिंग कैसे होगी, ये थ्री पिन का डूल है, इसकी वायरिंग कैसे होगी, ये थ्री पिन का डबल डूल है, इसकी वायरिंग कैसे होगी, और ये इस तरीके से एक थ्री पिन का डूल आता है, इसकी वायरिंग कैसे होगी। और जो इसके पीछे ये जो बना होता है दोस्तों, ये एक ऑन ऑफ स्विच होता है, ये आपको एफएम के अंदर बहुत मिलते हैं। ये ऑन ऑफ स्विच है और ये हमारा वॉल्यूम। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सिर्फ वॉल्यूम के ऊपर। तो देखिए, पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये वाला हमारा जो वॉल्यूम है और ये जो वॉल्यूम है और ये वाले जो हमारे ये तीन वॉल्यूम जो हैं, इनकी तीन ही तीन पिन है और ये तीनों ही सेम है, मतलब तीनों ही एक ही वॉल्यूम है। इनका जो datasheet है वो तीनों का एक ही है। बस इस वॉल्यूम के अंदर क्या कर दिया है इन्होंने कि एक वॉल्यूम को दो वॉल्यूम बना दिया है, मतलब पीछे भी एक वॉल्यूम और आगे भी एक वॉल्यूम। तो ठीक है दोस्तों, तो आज हम अब देखिए, ये तो आपको पता लग गया कि ये तीनों एक ही वॉल्यूम है। अब इनकी हम पिनों की बात करेंगे कि ये जो पिन है ये किस तरीके से है, क्योंकि बहुत भाई कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये पिन किस तरीके से है। तो देखिए, अब ये मैं आपको सिर्फ आगे की ही पिन के बारे में बता दूंगा कि पीछे की भी सेम ही है, ये सिर्फ डबल डूल है। ये है ये मतलब कि आगे और पीछे की दोनों की कॉमन ही पिन होती है, लेकिन ये डबल में हो गया और ये सिंगल के अंदर हो गया। जैसे स्टूडियो हमारा Amplifier होता है तो उसके अंदर इस वॉल्यूम का यूज कर लेते हैं और मोनो होता है तो इसका यूज कर लेते हैं। लेकिन अगर आप चाहे तो मोनो के अंदर इसका भी यूज कर सकते हैं। आप एक तरफ वायरिंग ना करें, सिर्फ एक ही तरफ कर दें, या आगे की तरफ या पीछे की तरफ, कहीं पर भी वायरिंग करेंगे वो काम करेगी। तो देखिए इसके अंदर क्या है, आपकी इस तरीके से आपकी तीन पिन है, इस तरीके से। ये वॉल्यूम मैंने इस तरीके से पकड़ा हुआ है और इसके अंदर देखिए तीन पिन है, ये इस तरीके से, ये फर्स्ट पिन, सेकंड और थर्ड। तो देखिए एक नंबर, दो और तीन। अब इसकी वायरिंग कैसे होगी, देखिए सिंपल तरीका बताता हूँ मैं। पहले नंबर की जो पिन है वो है हमारी इनपुट, पहले नंबर की पिन इनपुट है। दूसरे नंबर की जो पिन है हमारी वो है हमारी आउटपुट, दूसरे नंबर की पिन हमारी आउटपुट है। तीसरे नंबर की पिन जो है वो है हमारी ग्राउंड, यानी कि जी एन डी। इस तरीके से ये हमारी तीन पिन है। अब इसके अंदर दोस्तों ये देखिए, अब कभी कभी ये वाला वॉल्यूम हमारे हाथ में आ जाता है और बहुत भाई कहते हैं कि भाई ये जो सिक्स पिन का डूल है, क्योंकि इन तीनों डूलों की datasheet आप खोल के अगर देखेंगे तो इन तीनों की डूल की यही वायरिंग है, इनपुट, आउटपुट और ग्राउंड। लेकिन इस डूल की वायरिंग बिल्कुल अलग है। बहुत से भाई क्या करते हैं कि इसकी तीन पिन आगे की एक डूल बना देते हैं, तीन पिन एक आगे की डूल बना देते हैं, लेकिन इसकी वायरिंग ऐसी नहीं है। इसकी वायरिंग मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से होगी। तो देखिए मैं यहाँ पर इस ये जि, जिस तरीके से वॉल्यूम मैंने पकड़ा हुआ है इसी तरीके से देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो देखिए छः लाइन खींच दी है मैंने, यानी कि ये छः पिन इस तरीके से। अब देखिए इसके अंदर ये जो दो पिन है हमारी, ये हो गई हमारी इनपुट, ये हमारी इनपुट है, ये जो दो पिन है, यानी कि एक हमारी लेफ़्ट पिन हो गई, एक हमारी राइट हो गई, ये हमारी इनपुट हो गई दोनों। फिर आ जाते हैं हम तीसरे नंबर की जो पिन है वो छोड़ देते हैं। फिर आ जाते हैं हम देखिए यहाँ पर चौथे नंबर की पिन और पाँचवें नंबर की पिन, इन दोनों पिनों को हम इस तरीके से जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद ये हो गई हमारी जी एन डी यानी कि ग्राउंड, ये भी हमारा ग्राउंड है और ये भी हमारा ग्राउंड है। तो देखिए जी एन डी यानी कि ग्राउंड, तो हमारी चौथे और पाँचवें नंबर की पिन ग्राउंड हो गई। अब देखिए इसके अंदर कौन सी पिन बची, एक बची हमारी तीसरे नंबर की पिन और एक बची हमारी लास्ट की छठे नंबर की पिन। तो देखिए इसके अंदर one two three four five six इस तरीके से इसके अंदर पिन है। अब देखिए इसके अंदर तीसरे नंबर की पिन और छठे नंबर की पिन, तो तीसरे नंबर की जो पिन है यहाँ पर देखिए जो ये राइट इनपुट जो है तो ये हो गई हमारी राइट आउटपुट, ये हो गई हमारी राइट आउटपुट। अब ये लेफ़्ट है तो लेफ़्ट की आउटपुट जो है वो छः नंबर पे है, लेफ़्ट की आउटपुट जो है वो है छः नंबर पे। देखिए राइट और राइट और राइट, तो ये देखिए अब इसके अंदर क्या हुआ कि दूसरे नंबर की पिन, तीसरे नंबर की पिन और चौथे नंबर की पिन, ये हमारी दोनों तीनों जो है एक वॉल्यूम हो गया। इसके अंदर देखिए जो राइट की इनपुट जा रही है, फिर राइट से आउट हो रही है और ग्राउंड हो गया। फिर हमारा यहाँ पर देखिए एक वॉल्यूम यहाँ पर कैसे बन गया, एक नंबर की पिन, पाँच नंबर की पिन और छः नंबर की पिन, एक वॉल्यूम हमारा ये हो गया। इसको अलग अलग इस तरीके से करा जाता है। अगर आप सिर्फ एक ही वॉल्यूम का यूज करेंगे तो ज़्यादातर इसमें जो वायरिंग होती है वो होती है दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, ये एक वॉल्यूम बन जाता है हमारा। अब ये देखिए एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, ये वॉल्यूम कैसे होगा, ये इस तरीके से इसी पिन की इस तरीके से वायरिंग होगी। जैसे मैंने ये वॉल्यूम को इस तरीके से सीधा रख दिया है, इस तरीके से एक वॉल्यूम हो गया। पहले नंबर की पिन को आपको छोड़ देना है, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये एक वॉल्यूम हो गया।
अगर आपको यहाँ वायरिंग नहीं करनी है तो आप यहाँ पर एक नंबर पे, फिर छः नंबर पे और फिर पाँच नंबर पे वायरिंग कर सकते हैं। अब datasheet मैंने आपको बता दी, ये datasheet इस तरीके से होती है। अब बहुत भाई का क्या कमेंट होगा कि सर, बहुत से भाइयों को यही नहीं पता होता कि सर इनपुट होता क्या है। तो आज हम इसकी भी जानकारी देंगे, इनपुट क्या होता है, आउटपुट क्या होता है और ग्राउंड क्या होता है। तो देखिए इनपुट जो होता है हमारा, इनपुट हमारा एक बीटी का मॉड्यूल भी हो सकता है इस तरीके से। देखिए इसमें लिखा हुआ है आ ये लेफ्ट आउटपुट ग्राउंड और हमारा लेफ्ट राइट आउटपुट और ग्राउंड और लेफ्ट आउटपुट, तो इस तरीके से ही लिखा हुआ है। तो ये हो गया हमारा इनपुट। तो देखिए ये पहला इनपुट बताया, ये हमारा इनपुट है। यहाँ पर देखिए इस तरीके का मॉड्यूल है, इसके अंदर देखिए, इसके अंदर देखिए यहाँ पर एल लिखा हुआ है, फिर ग्राउंड है, फिर आर लिखा हुआ है। ये हो गया हमारा दूसरा इनपुट, ये भी इनपुट है, ये भी इनपुट है। फिर आ जाते हैं हम इस तरीके का मॉड्यूल पे। यहाँ पर देखिए लेफ्ट, राइट और ग्राउंड, मतलब कि ऑडियो ग्राउंड, ये आउटपुट है। तो ये हो गया हमारा तीसरा इनपुट। चौथा इनपुट हमारा क्या होता है, ऑक्स पिन। ये ऑक्स पिन हमारी इस तरीके से होती है, देखिए इसमें ये ग्राउंड होता है, फिर हमारा लेफ्ट और राइट दोनों ऑडियो होती है। ये हो गया हमारा चौथा इनपुट। तो हमारे इनपुट होते हैं ये मॉड्यूल। इन मॉड्यूल के अंदर क्या होता है, यहाँ से ऑडियो जब हम देते हैं तो आउटपुट होके हमारे बोर्ड के अंदर चली जाती है। तो इसके अंदर देखिए ऑडियो किस तरीके से देते हैं, जैसे कि इसके अंदर देखिए लिखा हुआ है, ये आपका जो लेफ्ट लिखा हुआ है, राइट लिखा हुआ है और ग्राउंड लिखा हुआ है। तो इसके अंदर कनेक्शन कैसे होंगे, देखिए जैसे कि ये लेफ्ट लिखा हुआ है तो लेफ्ट वाला कनेक्शन हमारा जैसे कि इस पर चला गया, राइट लिखा हुआ है तो अब जैसे कि लेफ्ट वाला इधर चला गया और जो ये बीच वाला ग्राउंड है, ये ग्राउंड हमारा यहाँ लग जाएगा, ये लग गया हमारा। अब बचा हमारा आउटपुट, तो आउटपुट के लिए दो वायर चाहिए, एक हमारे आउटपुट की वायर हो गई, एक हमारा ग्राउंड हो गया। तो आप देखिए ये दो वायर कहाँ जाएगी, ये दो वायर हो गई हमारी ऑडियो बोर्ड की। आप कोई सा भी ऑडियो बोर्ड लेंगे, ये दो वायर वहीं आ जाएगी। आउटपुट हमारा वही होता है कि कोई भी अगर आप बोर्ड लगाते हो तो आपका ये दो नंबर पिन और तीन नंबर पिन दोनों मिला के ये आपके बोर्ड पे जाएगी। और अगर आपका स्टूडियो बोर्ड है तो आप डबल वॉल्यूम का यूज करेंगे तो उसके अंदर क्या होगा कि जो आपकी लेफ़्ट और राइट है, एक आपकी राइट एक वॉल्यूम पे जाएगी और एक आपकी जो लेफ़्ट है वो एक वॉल्यूम पे जाएगी। तो इनपुट और ग्राउंड ये दोनों मिला के आपके पहले यहाँ आ जाते हैं, यहाँ से जाने के बाद जब आउट होते हैं तो आउट होने के बाद बोर्ड में चले जाते हैं। तो इसी तरीके से देखिए ये होता है हमारा इनपुट, जिसके अंदर हम कोई भी मॉड्यूल लगा देते हैं तो वो इनपुट की वायरिंग हो जाती है। आउटपुट हमारी वो होती है जो हमारी बोर्ड के अंदर जाती है। तो देखिए वॉल्यूम की अगर आप पिनों की जानकारी रखेंगे तो आप बड़े ही आसान तरीके से किसी भी बोर्ड की वायरिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा।